नमस्कार, मैं doctor Ankit Chaudhary, consultant neurosurgeon, Chirayu hospital Kalawad road Hathoj में कार्यरत हूँ। आज हम बात करेंगे stroke के विषय। stroke क्या होता है और उसके क्या प्रकार हैं। stroke दो तरीके के होते हैं, एक ischemic और hemorrhagic. ischemic stroke होता है जब दिमाग के अंदर खून नहीं पहुंच रहा होता है, और hemorrhagic stroke होता है जब दिमाग के अंदर कोई नस फटने के कारण दिमाग में खून का जमाव हो जाता है। दोनों के सिम्टम एक तरह के होते हैं, जिसमें सर में दर्द होना, चक्कर आना, दौरा आना, उल्टी आना, बेहोश हो जाना, एक हाथ पैर का काम ना करना या दोनों हाथ पैर का काम ना करना। ये जानने के लिए अपने को मरीज का CT Scan कराना आवश्यक होता है, जिसके अंदर अपने को खून का थक्का दिख जाता है। ischemic stroke में कई बार शुरुआती CT Scan के अंदर हमको कुछ नहीं दिखता है, इस वजह से हमको मरीज का कलर डॉपलर कराना पड़ता है, कैरोटिड कलर डॉपलर, जिसके अंदर हमको उसकी जो नस है उसका ब्लॉकेज पता लगता है। दोनों के सिम्टम सेम होते हैं, दोनों के सिम्टम में कोई डिफरेंस ज़्यादा होता नहीं है, इसलिए अपने को ये डायग्नोस करने के लिए हॉस्पिटल ही आना पड़ता है। हॉस्पिटल के अंदर कंसल्टेंट neurosurgeon या न्यूरोलॉजिस्ट अवेलेबल हो, उनको ही अपने को दिखाना चाहिए। धन्यवाद।